हेलो वन, आज का जो अपना जो टॉपिक है वो है e rickshaw जो ऑटो है, इसके अंदर ये load नहीं उठा रहा है और ये कोई बिग बॉस कंपनी का है। वैसे तो कोई भी कंपनी का रहा है सब चलता है, एक जैसी है, कोई बात नहीं रहती, सेम टू सेम ही होता है। इसके अंदर प्रॉब्लम ये है कि जो मीटर का लाइट है ये देखो, ये उठा रहा नहीं है, ये धीरे धीरे कम हो रहा है। इसमें प्रॉब्लम ये हो रहा है कि इसमें मीटर की लाइट पूरी नहीं आ रही है। और फॉल्ट क्या है कि जैसे एक्सीलेटर दे रहे हैं अपन, जो है ना मीटर की लाइटें ख़त्म हो रही है और एक्सीलेटर में से आवाज़ कैसे आ रही है, एक्सीलेटर देने पर इस तरह से घों घों की आवाज़ आती है, किसी में अलग टाइप की भी आती है, घों घों की आवाज़ आती है। तो देखते हैं इसके अंदर में क्या है कि जो बैटरी है ना हमारी, तो इसके अंदर ये जो दो वायर दिख रही है आपको, ये दोनों वायर जो है 48 वोल्ट इसमें आना चाहिए। और वायर है ये पॉजिटिव निगेटिव के दो वायर होते हैं जो कि बैटरी के होते हैं, उसके अंदर 48 वोल्ट आना चाहिए। तो हम सबसे पहले इसमें 48 वोल्ट बन रहा कि नहीं बन रहा इसको हम चेक करते हैं। अपने को चेक करना पड़ेगा, इसका 48 वोल्ट या 25 नहीं आना चाहिए, 42 के नीचे नहीं आना चाहिए। 42 के नीचे नहीं आया तो फिर ये चलेगा नहीं, 42 आया तो हमारी ये जो ऑटो है चलता नहीं है। तो मल्टीमीटर को 200 रेंज पे रख के हम इसका इम्पीडेंस चेक करेंगे और इसमें 45 आना चाहिए। तो ये 45 आ रहा है इस, लेकिन 45 जो है ये 25 आ रहा है, तो ये 25 में नहीं चलेगा, 25 में तो गाड़ी बिल्कुल चलेगा ही नहीं, और 42 में ही नहीं चलता है तो ये तो 25 बता रहा है। तो और अगर हम ये तारों को अगर आपस में शॉर्ट करें तो ये तार जल जाना चाहिए, इसमें बहुत हाई पावर होता है। ये देखो इतने में सिर्फ ये रोशनी दे रहा है, जबकि ये वायरों को तो इतनी देर में जल के पिघल जाना चाहिए था। ओके, तो इस तरीके के प्रॉब्लम आते हैं 2-3 टाइप के। और लैपटॉप वगैरह रिपेयरिंग के लिए अपने को कांटेक्ट करो। और बहुत सारे मिस्त्री ना ये सब चीज़ों में फंसते हैं, तो भाई जितना अपने को नॉलेज है उतना शेयर करेंगे। तो हम अब बता रहे हैं कि इसके प्रॉब्लम के बारे में, तो गौर से सुनिए आप। तो हेल्थ कंडीशन देखना है कि ये जो नोप लगे हुए हैं इसके अंदर में यहाँ पे कार्बन बिल्कुल नहीं आना चाहिए। और ये जो उसके बगल में जो येलो कलर का जो तार दिख रहा है आपको, ये खींचने पर टूटना नहीं चाहिए, ठीक है ना। ये जो दिख रहा है ना ये येलो कलर का वायर, ये ढक्कन वक्कन ढीला नहीं रहना चाहिए, कार्बन अर्बन नहीं आना चाहिए। और ये जो वायर है इसको मतलब खींच रहे तो अपन तुरंत टूटना नहीं चाहिए ये वायर। तो इसका मतलब अपनी बैटरी का कंडीशन ओके है। और इसका जो बैटरी का पानी है वो भी कम नहीं होना चाहिए, चाहे कोई भी बैटरी हो, वाटर लेवल बैटरी का कम नहीं होना चाहिए। अब इस बैटरी के अंदर में वाटर लेवल कम है, वाटर लेवल बैटरी का 80% 90% तो होना ही चाहिए, चाहे वो ट्रक हो, बाइक हो, कार हो, कुछ भी हो। तो वाटर लेवल हमको ध्यान रखना है, वाटर लेवल कम नहीं होना। डिस्टिल वाटर ही यूज़ करें तो बेहतर है, सादा पानी से बेहतर है डिस्टिल वाटर। को हम 20 रेंज में रखेंगे, क्योंकि 20 रेंज में इसलिए रख रहे हैं क्योंकि बैटरी 12 वोल्ट की होती है, तो हमारे को ये 11 वोल्ट या 10 वोल्ट तो दिखाना ही चाहिए कम से कम, अगर ओके हेल्थ कंडीशन है तो। ये देखो इसमें कितना दिखा रहा है, 722, बहुत कम है। और इसके अंदर चेक करें अगर तो 12, इसका देखो हेल्थ ओके है और इसका एकदम कम है, तो वाटर लेवल इसका कम होने की वजह से इस तरीके का इम्पिडेंस हमको मिल रहा है। तो हमको ये फुलफिल करना पड़ेगा distil water time to time, इसका पीरियड बांध के रखिए। तो ये हमने अभी सादा पानी का यूज़ करें तो डिस्टिल वाटर आता है 1 लीटर की बोतल 20-30 रुपए की। अगर वो भी नहीं करना चाहते तो गर्म पानी करो और वही गर्म पानी को ठंडा करो। ठंडा करने के बाद अच्छे से कपड़े से साफ़ करके और वो छान के वो पानी को इसके अंदर डाल दो, तो इससे भी तुम्हारा बैटरी का लाइफ ठीक रहेगा। नहीं तो सीधा सीधा 40 रुपये की 2 लीटर की बोतल आती है, वो डाल दो इसके अंदर, और हर महीने हर 2 महीने में उसको चेंज करते रहा करो, तो कोई दिक्कत नहीं होगी, लॉन्ग लाइफ चलती है बैटरी। फिर डाल रहे हैं तो मतलब उसको हल्का ठंडा होने देना, एकदम भी ठंडा नहीं करना, एकदम पानी एकदम कूल वाला भी नहीं डाल देना एकदम, मतलब हल्का गर्म रहे, उसकी तासीर थोड़ी गर्म रहे। और ये फुलफिल मत करो इसको, 80% भरना है इसको, 100% नहीं भरना है। और फिर बैटरी का इम्पिडेंस चेक करते हैं अपन, तो पहले दिखा रहा था 7, अब देखो अब दिखा रहा है 9, कुछ तो इंक्रीमेंट हुआ है। तो अपन एक काम करेंगे अभी कि और पानी इसमें ऐड करके देखते हैं, फिर वोल्टेज में क्या वेरिएशन आता है। मोबाइल सॉफ्टवेयर क्वालकॉम का हो, मीडियाटेक का हो, SPD हो, RDA हो, जो भी फ्लैशिंग करवाना है तो करवाइए। और देखो इसके अंदर में वाटर लेवल कम है तो वाटर लेवल को अपन 80% भरेंगे अभी। और तुम्हारा इंडक्शन हो, ओवन हो, और तुम्हारा LED TV से रिलेटेड पैनल तक, CKV cutting या CKVB cutting, BIOS edit, BIOS वगैरह का, लैपटॉप वगैरह का, तो इस तरह के प्रॉब्लम के लिए हमसे ज़रूर कांटेक्ट करें। नंबर दिया हुआ है चैनल पर, और नागपुर महाराष्ट्र। और आप लोगों को अच्छा मतलब सर्विस अच्छी मिलेंगी, पहले आप देख लेना। चलो ये पानी को ऐड करते हैं अपन। कंट्रोलर वगैरह का तो काम कर लेते हैं और एक्सिम चार्जर, UTL charger का भी काम हो जाता है, बट मोटर वाटर का काम मैं नहीं करता। जैसे कि तुम्हारा मोटर वोटर जो वाइंडिंग वगैरह करना है वो सारे काम, वो हार्ड वर्किंग वाला काम नहीं है, ऑलरेडी इतना काम है अपने पास। तो इस तरीके से हमारे वीडियोस में आपको अपडेट मिलता है, तो चैनल को सब्सक्राइब करिए, पसंद आता है तो। मैं क्या करा करो कि देख लिया करो कि पानी किस में कम है तो उसमें डाल दिया करो, ठीक है। तो देखिए अभी 10 वोल्ट दिखा रहा है, ये 9 बार 10 ही हो गया अभी, पहले तो इतना नहीं दिखा रहा था। अब इसको चार्जिंग वगैरह करेंगे तो और ओके हो जाएगा। और इस देखो यहाँ पे भी पहले 50 दिखा रहा था, अब 90 तक के 80 तक के आ गया। और वो एक्सीलेटर देते अब तो ये जो झटके का प्रॉब्लम है, ये आवाज़ जो आ रही है हमारी नॉइज़, तो ये रहेगा ही जब तक कि हमारी बैटरी फुल चार्ज नहीं हो जाती। फुल चार्ज हो गई और अगर बैटरी ओके हुई तो ये प्रॉब्लम हमारा सॉल्व हो जाएगा, और अगर बैटरी ही फॉल्टी निकली तो चार्ज होने के बाद भी कोई फ़ायदा नहीं है, वो यही फॉल्ट बना हुआ रहेगा। 4000 रुपये के अंदर में बैटरी मिल जाती है और अलग अलग कंपनी का अलग अलग रेट है, बेहतर है कि अच्छी क्वालिटी का ले, ठीक है। और इसके अलावा जो सेंसर का जो वायर है, इसके अंदर में पानी, मॉइस्चर, कार्बन वगैरह चले जाए तो इसकी वजह से भी होता है, तो इसको खोल के पेट्रोल वगैरह से थिनर विनर से साफ़ कर ले तो भी आपका प्रॉब्लम सॉल्व हो जाता है। इसके अलावा बाकी के जो सॉकेट है उसके अंदर में भी अगर ये कार्बन वार्बन डस्ट वगैरह रस्टिंग वगैरह आ गया तो भी ये इस तरह का प्रॉब्लम कर सकता है, मे भी पॉसिबल है। और ये देखो बाकी ये सब वायरिंग मेरे को ठीक दिख रही है यहाँ पे। और हमने ये चार्जर लगाए हैं, चार्जर लगाने के बाद जो बैटरी का वोल्टेज का इम्पीडेंस है वो पूरा 90-100% है और अभी बैटरी अपनी मतलब ओके है। लेकिन क्या है कि अल्टरनेट दोनों बैटरी लगी है तो दोनों बैटरी की कंडीशन सेम रहना चाहिए। अगर एक भी मिस कंडीशन रहेंगी तो प्रॉब्लम आएगा। अब देखो ये आगे बढ़ रहा, कैसा आगे बढ़ रहा है, एक्सीलेटर का नॉइज़ ख़त्म हो गया और अपना ये गाड़ी आगे झटके के ले रही है। और ये जो दिख रहा है 20 एम्पेयर तक जाना चाहिए था, इसने नहीं जा रहा है। That means कि हमारी एक बैटरी में कुछ तो भी गड़बड़ है, तो एक बैटरी को हमको चेंज करके नया बैटरी लगाना पड़ेगा, तब जाके ये 20 उठाना चाहिए था इसने। थोड़ी देर चार्ज पे लगा के देखने के बाद अगर वो बैटरी का थोड़ी उठती है तो अच्छी बात है, वरना ये 20 पे जाना चाहिए था, नहीं जा रहा है तो इसमें बैटरी ख़राब है। या तो अगर वोल्टेज से अगर चार्ज हो गया तो अच्छी बात है, नहीं हुआ तो फिर हमको बैटरी को रिप्लेस करना पड़ेगा, कोई उपाय नहीं है उसका। कभी कभी बहुत ज़्यादा डिस्चार्ज होने की वजह से भी होता है। अभी बैटरी वैटरी में पानी वानी फुल हुआ है तो देखते हैं, अभी ओके हो गया हमारा, परफेक्ट काम कर रहे हैं। धन्यवाद।